नमस्कार, मैं हूं परवेश और आप द भारत खबर पर देख रहे हैं FACT CHECK. सोशल मीडिया पर एक पोस्ट कई लोग शेयर कर रहे हैं जिसमें बताया जा रहा है कि भरतपुर के एक अस्पताल ने प्रेगनेंट लेडी को सिर्फ इसलिए भर्ती करने से मना कर दिया क्योंकि वो muslim थी और navjat की मौत हो गई। इस पोस्ट को कई यूजर्स फेसबुक पर शेयर कर रहे हैं। नवजोत सिद्धू नाम की एक पत्रकार ने भी कुछ ऐसा ही पोस्ट अपने फेसबुक वॉल पर शेयर किया है। वो ब्रेकिंग खबर के अंदाज में लिखती हैं कि सरकारी अस्पताल में गर्भवती muslim महिला को भर्ती करने से किया मना, navjat की मौत, ऐसी घटनाएं शर्मनाक हैं। उनकी इस पोस्ट पर ढेरों कमेंट भी किए जा रहे हैं। मुस्तकीम खान नाम के एक यूजर इस पोस्ट पर कमेंट करते हैं कि अफसोस है, नफरत की इंतहा हो गई ये तो। इन्हीं डॉक्टरों को भगवान का रूप कहा जाता है, थू है ऐसे कमीनों पर। एक अन्य यूजर कमाल सांगवान लिखते हैं कि गोदी मीडिया जिम्मेदार है, नफरत फैला रहा है। द भारत खबर की FACT CHECK टीम ने इस वायरल खबर की सच्चाई जानने की कोशिश की है। हमारी पड़ताल में पता चला कि पीड़िता परवीना की यह सातवीं डिलीवरी थी। उसे साढ़े छह माह का गर्भ था। लेबर पेन और ब्लीडिंग शुरू होने के कारण सुबह छह बजे परवीना को नगर सीएचसी से रेफर किया गया था। यह महिला सुबह साढ़े आठ बजे भरतपुर के जनाना अस्पताल में पहुंची, जहां दो महिला डॉक्टरों ने उसकी जांच की थी। चूंकि यह मामला काफी क्रिटिकल था, जिसमें मां और बच्चे की जान संकट में थी, इसलिए डॉक्टरों ने उसे जयपुर के लिए रेफर कर दिया। डिलीवरी के बाद पता चला कि प्री मैच्योर होने के कारण बच्चे का वजन भी 900 ग्राम ही था। हमारी पड़ताल में यह सामने आया कि muslim होने के आधार पर इलाज नहीं करने की बात बिल्कुल निराधार है। प्रशासन की जांच में पीड़ित गर्भवती परवीना और उसकी एक रिश्तेदार महिला ने इस बात से साफ इनकार किया है कि डॉक्टरों ने muslim होने के आधार पर उन्हें भर्ती करने से मना किया था। खुद पीड़ित महिला परवीना का कहना है कि डॉक्टरों ने उसे देखने के बाद एक इंजेक्शन लगाया और सोनोग्राफी रिपोर्ट देखकर जयपुर के लिए रेफर कर दिया। रिश्तेदार महिला का भी यही कहना है कि डॉक्टरों ने रोगी की हालत ज्यादा गंभीर बताते हुए उसे जयपुर ले जाने को कहा था। तो हमारी पड़ताल में यह खबर झूठी निकली है। हमारी खबरों के अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।